दोस्तों, अमूमन आजकल supremecourt की तरफ से जो जो फैसले लिए जा रहे हैं वो फैसले ऐतिहासिक ही साबित हो रहे हैं और उन फैसलों का कोई ना कोई लिंक, कोई ना कोई ताल्लुक जो है हमारे देश की पार्टियों से जरूर नजर आ रहा है। दोस्तों, हमारे देश में जिस तरीके की राजनीति हो रही है उस राजनीति से वो लिंक नजर आ रहा है, उस राजनीति से वो ताल्लुक नजर आ रहा है। हाल ही में electrolbond को लेकर इतना बड़ा ऐतिहासिक फैसला supremecourt ने सुनाया था, अब दोबारा एक ऐसा ही फैसला supremecourt ने सुनाया है। मगर कहते हैं ना दोस्तों, एक selective opinion, selective opinion means कि इससे पहले जब electrolbond पर supremecourt ने इतना बड़ा फैसला सुनाया और electrolbond को लेकर सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी घिरी, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी की तरफ से भारी भरकम या बड़ा ट्वीट नहीं किया गया दोस्तों। मगर अभी supremecourt ने जो फैसला लिया है उस पर प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट करके उसका फैसले का स्वागत किया है। अब वो फैसला क्या है ये तो मैं आपको इस खबर में बताने वाली ही हूं। हालांकि शुरुआत में क्लियर करना चाहेंगे, ये फैसला भी बहुत बेहतरीन फैसला है दोस्तों, आगे चलकर फैसला नजीर बनेगा और वाकई में अभी भी नजीर बन चुका है। आपको बताऊंगी इस खबर में कि मामला क्या है, आखिर तक इस वीडियो में जरूर बने रहिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the Kantap. दोस्तों, supremecourt की तरफ से वोट के बदले नोट, जी हां, वोट के बदले नोट के ऊपर एक अहम फैसला सुनाया गया है। इस फैसले का असर हर उस राजनीतिक दल पर पड़ सकता है जिस पर अभी तक वोटों के बदले नोट मांगने का आरोप लगा, या फिर चाहे वो संसद में हो, चाहे फिर वो चुनाव में हो, किसी भी तौर पर अगर कोई नेता, अगर कोई सांसद इस तरीके का कदम उठाता है, वोट के बदले नोट मांगता है या सवाल पूछने के बदले नोट मांगता है, तो उस पर यह फैसला पूरा बेस्ड है। दोस्तों, आप सबसे पहले तो आपको मैं ये बताना चाहूंगी कि प्रधानमंत्री modi जी ने इस फैसले को लेकर क्या ट्वीट किया है, उसके बाद संक्षेप में आपको ये पूरा फैसला भी मैं बताने वाली हूं। इसी के साथ साथ आपको थोड़ी और जानकारी इस बारे में देंगे कि प्रधानमंत्री modi जी की तरफ से इस पूरे फैसले के बारे में इतना बड़ा बयान दिया गया, लेकिन क्या electrolbond पर भी बयान दिया जा सकता था और modi जी छुप छुपा कर निकल गए? कैसे बताऊंगी दोस्तों, इस खबर में आपको तफ्तीश से बताऊंगी। उससे पहले जिक्र करते हैं प्रधानमंत्री modi जी के उस ट्वीट का जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब ये जो ट्वीट है इसको लेकर ravishkumar जी ने एक ट्वीट किया है। इस ट्वीट का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए, modi जी के ट्वीट का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए ravishkumar जी जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो लिखते हैं कि क्या प्रधानमंत्री ने electrolbond वाले फैसले का भी स्वागत किया था इसी तरीके से? पिछले दस साल में गंगा जल पीकर विधायकों ने अपनी पार्टी तोड़कर सरकार गिराई होगी। तो ये कह कहना क्या चाह रहे हैं इस बात को दोस्तों, आप जरा समझ लीजिए, गौर से देख लीजिए। देखिए, प्रधानमंत्री modi जी का ट्वीट है, उनके ट्वीट का स्क्रीनशॉट है जिसमें modi जी ने लिखा है कि स्वागतम, A great judgment by the Honorable Supreme Court which will ensure clean politics and deepen pe- uh, uh, people's faith in the system. वो uh, कुल मिलाकर ये कहना चाह रहे हैं प्रधानमंत्री modi जी की जो अभी फैसला लिया गया है supremecourt की तरफ से, ये ना सिर्फ uh, राजनीति में भ्रष्टाचार को खत्म करेगा, हमारे देश में भ्रष्टाचार को खत्म करेगा, बल्कि हमारे देश की राजनीति को भी साफ सुथरा बनाएगा, यानी पॉलिटिक्स को एकदम क्लीन, नीट एंड क्लीन बताए बनाएगा। देखिए, यही बात तो electrolbond के मामले पर भी लागू होती थी, लेकिन प्रधानमंत्री modi जी का ट्वीट नजर नहीं आया दोस्तों, पता नहीं क्यों उस पूरे मामले पर। अब इसे ही कहते हैं दोस्तों कि दोहरा मापदंड, आप इसे सिलेक्टिव ओपिनियन कह सकते हैं, शुरुआत में जिसका मैंने जिक्र किया कि भाई इसी पर हमें ट्वीट करना है, बाकी हमें किसी चीज पर ट्वीट नहीं करना। अभी तक supremecourt की तरफ से एक से बढ़कर एक ऐतिहासिक फैसले आए हैं, जिसके लिए हर एक फैसले पर हमारे देश की माननीय सुप्रीम अदालत की सराहना होनी चाहिए दोस्तों, पीठ थपथपाई जानी चाहिए। लेकिन कुछ वो चुनिंदा मामले जिस पर आपको ऐसा लगता है कि आपकी पार्टी का नाम कभी सामने नहीं आया, इसलिए हो सकता है कि ये प्रधानमंत्री modi जी द्वारा ट्वीट किया गया है दोस्तों। अब इसको लेकर ये जो पूरा फैसला सामने आया है supremecourt का, supremecourt का फैसला क्या कहता है जरा इस बात को सुनिए। उसके बाद मैं आपका ध्यान थोड़ा electrolbond की तरफ भी खींचना चाहूंगी, लेकिन उससे पहले जरा आप इस खबर को सुनिए दोस्तों कि नोट लेकर सदन में अगर वोट दिया तो मुकदमा चलेगा। supremecourt का सांसदों को कानूनी छूट देने से इनकार, पच्चीस साल पुराना फैसला भी पलट दिया। supremecourt का ही पच्चीस साल पुराना फैसला था जिसको supremecourt ने पलट दिया है दोस्तों। रिश्वत लेकर सदन में वोट दिया या सवाल पूछा तो सांसदों या विधायकों को विशेषाधिकार के तहत मुकदमे से छूट नहीं मिलेगी। supremecourt की सात जजों की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने पच्चीस साल पुराना फैसला पलट दिया। C J I D Y Chandrachud, justice A S Bopanna, M M Sundresh, B P S Narasimha, J B Pardiwala, Sanjay Kumar और मनोज मिश्रा की कॉन्स्टिट्यूशनल यानी संवैधानिक पीठ ने यह कहा कि हम उन्नीस सौ अंठानवे में दिए गए जस्टिस पी वी नरसिम्हा के उस फैसले से सहमत नहीं है जिसमें सांसदों और विधायकों को सदन में भाषण देने या वोट देने के लिए रिश्वत लेने जैसे मुकदमे से छूट दी गई थी। अब उन्नीस सौ अंठानवे में पांच जजों की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने तीन दो के बहुमत से दोस्तों ये पूरा फैसला सुनाया था, जिसमें तय किया गया था कि ऐसे मामलों में जनप्रतिनिधियों पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। जनप्रतिनिधि मतलब जो जनता के प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व करने के लिए चुनकर आए हैं, चाहे फिर वो सांसद हो, चाहे फिर वो एम एल ए हो, कोई भी ऐसा पब्लिक फिगर, खासकर एक पॉलिटिकल फिगर जो अभी तक ऐसे मुकदमों से छूटता आ रहा था, जिसको छूट मिल रही थी, उसे विशेषाधिकार कानून के तहत अब छूट नहीं मिलेगी। तो ये पूरा फैसला है, बेशक सराहनीय है दोस्तों। अब इस फैसले में अगर ध्यान से गौर से देखा जाए तो किस तरफ इशारा है ये जो फैसला है दोस्तों। एक तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक पर रिलेट करेगा ऐसा बताया जा रहा है, क्योंकि उस विधायक जिसकी बात यहाँ पर हो रही है उन पर वोट के बदले रिश्वत लेने का आरोप लगा था। उन्नीस सौ अंठानवे के फैसले के आधार पर केस से छूट उन्होंने मांगी थी, तो अब उनको छूट नहीं मिल पाएगी। इसके अलावा उनके अलावा अगर बात की जाए mahua moitra की, तो mahua moitra का जिक्र भी किया जा रहा है, क्योंकि बीते दिनों उनके ऊपर आरोप लगा दोस्तों और उनकी सांसदी भी रद्द हो गई mahua moitra की, इस बात को लेकर कि महुआ पर वोट के बदले, माफ कीजिएगा, सवाल पूछने के बदले रिश्वत लेने का आरोप लगा था कि वोट नोट फॉर क्वेरी, ऐसे करके उनके ऊपर कुछ आरोप लगा था दोस्तों। कैश फॉर क्वेरी, माफ कीजिएगा, कैश फॉर क्वेरी जो मामला था वो पूरा मामला mahua moitra के खिलाफ बताया जा रहा है। तो ये जो केस अभी फिलहाल सामने आया है, जिस पर फैसला सामने आया है supremecourt का, इसको भी mahua moitra से जोड़कर देखा जा रहा है कि mahua moitra हो चाहे फिर वो झामुमो की विधायक हो, ऐसे नेताओं पर अब मुकदमा चल सकता है या उनकी उनको राहत नहीं मिलेगी। अब चलिए, इतना बड़ा फैसला लिया है supremecourt ने, ऐतिहासिक फैसला है, सराहनीय फैसला है, आगे जाकर एक नजीर बनेगा। लेकिन सबसे जरूरी बात दोस्तों ये कि सिर्फ यही एक फैसला नहीं लिया गया। बीते दिनों हमारी देश की राजनीति से भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए और अपारदर्शिता को भी खत्म करने के लिए, जिसे आप ट्रांसपेरेंट नहीं बताएंगे, electrolbond की पूरी प्रक्रिया को ट्रांसपेरेंट बताया गया था हमारे देश की सरकार द्वारा, लेकिन supremecourt में जब मामला गया, सी जे I D Y Chandrachud ने जब दस सवाल पूछ लिए तो सारी ट्रांसपेरेंसी धरी की धरी रह गई दोस्तों, क्योंकि सब कुछ सामने आ गया कि जनता को, जिनको ये कहा गया था देश की सरकार द्वारा कि जनता को ये जानने का अधिकार नहीं है कि किस पार्टी को कितना चुनावी चंदा मिल रहा है, ये सब कुछ supremecourt में तय हो गया कि जनता इस बात का अधिकार रखती है कि किस पार्टी को कितना चुनावी चंदा मिल रहा है, और ये बात भी जानने का अधिकार रखती है कि किसने वो चुनावी चंदा दिया। अब इतना बड़ा फैसला लिया गया था दोस्तों, सबसे ज्यादा चुनावी चंदा किसको मिला था? भारतीय जनता पार्टी को। अभी तेरह मार्च को पूरी की पूरी लिस्ट सामने आ जाएगी, अगर इस पर आगे सुनवाई हुई तो तेरह मार्च को पता चल जाएगा कि किस पार्टी को कितना चंदा और किसने दिया, ये सब कुछ समझ, समझ में आ जाएगा। क्या उस फैसले की सराहना modi जी करते हुए नजर आए? नहीं नजर आए दोस्तों। इतने समय से हमारे देश की सत्ताधीन पार्टी पर विधायकों को, दूसरी पार्टी के विधायकों को तोड़ने का आरोप लगता है, जिसे आप अंग्रेजी में हॉर्स ट्रेडिंग भी कहते हैं। पीछे के दरवाजे से विधायकों को तोड़ना, उनकी पार्टी को आधा कर देना और उसके बाद बाकी के बाकी की चीजें करना दोस्तों, तो ये आरोप भी भाजपा झेल चुकी है। लेकिन मजाल है कि modi जी इस पर कुछ एक शब्द बोल दें, एक शब्द नहीं बोला जा रहा है दोस्तों इनसे। तो क्या इसको माना जाए, क्या माना जाए इसे, आप खुद ही बताइए। इस पूरी खबर पर हम आपकी राय जानना चाहेंगे दोस्तों कि क्या प्रधानमंत्री modi जी अपने ही ट्वीट करके अपनी ही पैरों पर कुल्हाड़ी तो नहीं मार गए हैं? अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।